हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे भारत के पड़ोसी देश bangladesh की, जो राजनीति के आग में जल रही है। यहाँ के नागरिक जो अमन चैन से कमा खा रहे थे, उन्हें भी इस आग की लपट ने अपने आगोश में लेकर इन लोगों की अच्छी खासी जिंदगी को बदतर और नर्क बना दिया। जान के दुश्मन, अमन के दुश्मन, इंसान के दुश्मन, इन सभी का श्रेय उन लालची लोगों पर जाता है जो धर्म और जात के नाम पर राजनीति के तलवे चाटते रहते हैं। लगभग सभी देशों में जाति धर्म वाले इंसानों के जज्बातों पर अंकुश डालकर शासन और शोषण करते हैं। आज bangladesh की शेख हसीना चौथी बार सत्ता की कुर्सी पर आई थी, उसे अपनी जान बचाकर भागना पड़ा। ये नौबत कैसे आई? bangladesh की मशहूर बंगाल टाइगर का सियाना से परमात्मा के लिए क्या गुहार लगा रहा होगा। दो वक्त की रोटी का जुगाड़ कर अपने परिवार के साथ रहने वाले पर क्या बीत रही होगी। दरअसल ये आग उस वक्त चिंगारी बना जब आरक्षण का मुद्दा उठाया गया था। 30% आरक्षण की चिंगारी पूरे bangladesh में क्रोध की आग ज्वालामुखी बन गई। ये आरक्षण उन लोगों को था जो bangladesh को आजादी दिलाने में अहम भूमिका निभाई थी। पढ़ने वाले विद्यार्थी को किसी ने हवा दी या पढ़ाई की कोताही को ढकने का जुगाड़ बनाया। कहीं राजनीति करने वाले स्टूडेंट बनकर राजनीति की रोटी तो नहीं सेक रहे। 30% आरक्षण घटा देती और शिक्षण व्यवस्था और बेहतर हो जाता तो शायद इस कयामत से वंचित अमन चैन की सांस जरूर लेते। लोकतंत्र में नेता वही होना चाहिए जिस पर कोई अन्याय का धारा न लगा हो। इसमें आपका क्या विचार है, कमेंट में बताएं। जय हिंद, जय भारत।